Hello guys, in this video हम जानेंगे एक ऐसे क्वेश्चन के बारे में जो आपको काफ़ी सारे कंपटीशन एग्जाम्स में देखने को मिलता है। ये वैसे हायर एग्जामिनेशन में आपको देखने में को मिलता है, जैसे यूपीएससी सीएपीएफ या फिर यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जामिनेशन, वहाँ पे ये क्वेश्चंस आपको देखने को मिलता है कि earthquake के बारे में आपसे ये पूछा जाता है कि कौन से टाइप की वेव हैं और वो क्या अफेक्ट कर रही हैं, और उनसे कुछ रिलेटेड शैडो जोन होते हैं, कुछ ऐसे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं। अगर उनको सही तरीके से लर्न किया जाए तो कुछ ट्रिक की हमें ज़रूरत पड़ेगी, तो हम इस वीडियो में कुछ रूल्स के अकॉर्डिंग उनको सॉल्व कर सकते हैं। तो let's begin this video now. जो आपका earthquake का जो टॉपिक है, जो आप जानते हैं कि earthquake एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ज्योग्राफी का, उसके लिए आपके पास सरफेस वेव होती है और बॉडी वेव होती है। तो जो सरफेस वेव होती है वो एल वेव को सरफेस वेव कहते हैं, एंड जो बॉडी वेव होती है वो पी वेव और एस वेव होती है। ये पी से यहाँ पे प्राइमरी होता है एंड एस से यहाँ पे सेकेंडरी होता है। यहाँ पे जो एल वेव होती है वो सरफेस वेव होती है और ये ही डिस्ट्रक्शन का कारण बनती है। डिस्ट्रक्शन का कारण सरफेस वेव बनती है जो कि एल वेव होती है। ठीक है, जो एपिसेंटर होता है जहां पे कोई earthquake आता है तो जो एपिसेंटर होता है वो सरफेस के ऊपर होता है, जो सरफेस के नीचे होता है उसको हाइपोसेंटर बोला जाता है। तो आप इन दोनों चीजों को भी लर्न कर सकते हैं। इन दो फैक्ट आपके काम आएंगे एग्जाम में एमसीक्यू सॉल्व करने में। जो प्राइमरी वेव है एंड सेकेंडरी वेव है, इसमें आपसे पूछा जाता है कि किस वेव का जो रिलेशन है वो साउंड वेव की तरह होती है और साउंड वेव जो होती है वो लॉन्गिट्यूडनल पाथवे को फॉलो करती है। तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन आता है कि कौन सी वेव में कौन सा होता है। आपको प्राइमरी की स्टेटमेंट दी जाती है, सेकेंडरी की स्टेटमेंट दी जाती है, तो आप इसको एक ट्रिक से लर्न कर सकते हैं। पीएसएल, वैसे तो आप पीएसएलवी जानते होंगे, पीएसएलवी ये आपके जो सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल होते हैं वो होते हैं, तो उससे आप लर्न कर सकते हैं। यहाँ पे आपको एल तक लर्न करना है और वी आप छोड़ सकते हैं यहाँ पे। तो जो पीएसएल है उससे लर्न कर सकते हैं, जो पी से प्राइमरी, प्राइमरी और यहाँ पे जो एस है वो साउंड वेव के लिए है, साउंड वेव होगा और उसकी जो प्रॉपर्टी होगी वो लॉन्गिट्यूडनल होगी।
ओके, एंड देन आपको जो एस एस टी, इसको मैंने थोड़ा सा दो टर्मिनोलॉजीज में इसे ब्रेक किया है, सेकेंडरी, सॉलिड, ट्रांसवर्सल। इसमें मैंने पाथवे बताया है कि जो सेकेंडरी वेव्स है वो कहाँ कहाँ ट्रेवल कर सकती हैं, तो वो सॉलिड में ही ट्रेवल कर सकती हैं, इसीलिए ये सेकेंडरी सॉलिड ट्रांसवर्सल जो पाथवे है वो ट्रांसवर्सल है, क्योंकि आपसे ये पाथवे भी पूछता है कैसा पाथवे होगा, तो ट्रांसवर्सल आपको लाइट वेव में देखने को मिलता है। और अगर आपको लाइट वेव लर्न करनी है तो आप एस एल टी से लर्न कर सकते हैं। देखिए इसमें सेकेंडरी है और एल से यहाँ पे लाइट है और जो टी पे ये एंड होता है उसी से ही ट्रांसवर्सल है जो इसका पाथवे है, तो आप इसको भी लर्न कर सकते हैं। एंड वन मोर थिंग जो आपसे पूछी जाती है कि क्रस्ट किससे बना है, मेंटल किससे बना है एंड कोर किससे बना है। कोर सबको लर्न होता है, नाइफ हम इसे बोलते हैं, एंड जो मेंटल है वो साइमा एंड क्रस्ट जो है वो सियाल है। इसे अगर आप लर्न करना चाहते हो तो इसके लिए सिंपल ट्रिक यूज कर सकते हो। जो एल्यूमिनियम है वो आपको, अ, जो एरोप्लेन है उसको बनाने में भी हेल्पफुल है, उसको बनाने में उसका यूज किया जाता है, तो वो हल्का होता है, तो आप लर्न कर सकते हैं। जो क्रस्ट होती है वो हल्की होती है मेंटल से, जो साइमा है वो हैवियर मेटल है, तो उसके अकॉर्डिंग भी आप इसे लर्न कर सकते हैं। I think this video is very helpful to you. अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को प्लीज लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए इस यूट्यूब चैनल को। मिलते हैं एक नई वीडियो में इसी चैनल पर। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।